इसका मतलब है कि करोना विमारी में mild, moderate और severe इसका मतलब क्या होता है? Mild patient वो है जो आराम से हम घर पे manage कर सकते हैं, जिनको अस्पताल में भरती होने की जरूरत नहीं है बट इन मरीजों को भी अपना खास ध्यान रखना चाहिए, normally mild category में जो symptoms रहते हैं वो है बुखार, खांसी, सिर्दर्द, आंखे लाल हो जाना, छीकेंग, पेट दर्द, ठकावर्ड, एनरजी ना फील करना यह सब एक mild category के symptom है, बट इसमें oxygen patient की जो मरीज की oxygen है वो 95% से उपर होनी जाहिए इन मरीजों को अपना घर पे exertion test और sit up and down test जरूर करना चाहिए और अगर इनकी oxygen 95 से नीचे जाती है तो इनको immediately doctor को contact करना चाहिए करना चाहिए